अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप सभी को MAHIR VLOG में एक बार फिर से स्वागत है। आज मिलते हैं एक न्यू रेसिपी के साथ, वो है Bangan fry। तो Bangan fry कैसे बनाया जाता है आप लोगों को हम दिखाएंगे आज एकदम सिंपल तरीके से। Bangan fry बनाने के लिए हमें चाहिए एक बैंगन, वो भी बड़े साइज़ की ऐसे। और मैंने लिया एक बैंगन ऐसे अच्छे से वॉश करके लिया। तो बैंगन यहाँ पे रखकर पहले हम बनाएंगे मसाला। बैंगन को काटने से पहले पहले हम बनाएंगे मसाला। तो बैंगन के एक साइड में रख देते हैं, पहले मसाला बनाने के प्रोसेस में चलते हैं। मसाला बनाने के लिए हम एक बाउल की ज़रूरत है और मैंने एक बाउल लिया है। बाउल के अंदर दे देंगे एक चम्मच तेल। तेल के अंदर मैं सरसों का तेल दे रहा हूँ, आप चाहे तो कोई भी कुकिंग ऑयल या रिफाइन ऑयल भी इस्तेमाल कर सकती हो। आप डालेंगे इसमें मसाला, मतलब ड्राई मसाला। ड्राई मसाला में आधा चम्मच धनिया जीरा का पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच रेड चिली पाउडर, और ऐड कर दूंगी इसमें आधा चम्मच नमक, और ऐड कर दूंगी एक चम्मच बेसन। इन सबको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। इस तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। हमें लग रहा है ये सूखा है तो इसमें और थोड़ा सा तेल ऐड कर देंगे, आधा चम्मच लगभग तेल ऐड कर देंगे। इसको एक बार फिर से मिक्स कर लेंगे ऐसे। ये मसाला हमारा बन के तैयार है। तो अब हम चलते हैं बैंगन को काटने की प्रोसेस में। और यहाँ लिया है बैंगन, अच्छे से वॉश करके इसे कट कर लेंगे। ये जो है ना, ये रख देंगे, ये हम इस्तेमाल नहीं करेंगे। इस तरीके से हम कट कर लेंगे। इसे स्लाइस में ही करें आप, आप ज़्यादा मोटी भी नहीं और ज़्यादा। और इस तरीके से सारे बैंगन को कट कर लिया है, देख सकते हो। अब हम क्या करेंगे, ये बैंगन मसालों में हम शामिल करेंगे इस तरीके से, इस तरीके से। अब देख सकते हो, ऐसे करके हम साइड में रख देंगे। वे दूसरी भी करेंगे। और इस तरीके से सारी बैंगन का हम मसालों में मिक्स कर लिया है। तो अब चलते हैं हम इसके फ्राई करने के प्रोसेस में। इसके लिए मैं कढ़ाई लिया हूँ, कढ़ाई पे तेल डालेंगे, एक चम्मच तेल डाल दिया। तेल हमारा अच्छा सा गर्म हो गया है। अब हम डाल देंगे ये बैंगन। इस तरीके से ये सारे बैंगन यहाँ पे डाल दूँगी।
अब मैं इसके इसे पलट दूँगी। दो मिनट बाद हमें गैस को लो फ्लेम पे रखकर इसको पलट देना है। इस तरीके से इसको पलट देना है। गैस को लो फ्लेम पर रखकर हम दो मिनट कवर करके इसको पकाएंगे। दो मिनट बाद हम कवर खोलेंगे और दूसरे साइड पे भी पलट देंगे। ऐसे करके इसको पलट देंगे। ऐसे इसको फिर से लो फ्लेम पे रखकर दो मिनट कवर करेंगे। दो मिनट बाद हम फिर से कवर खोलेंगे और ये हमारा Baingan fry बन के तैयार है। अब देख सकती हो ये पक गया है। अब हम क्या करेंगे, इसको यहाँ से निकाल लेंगे। एक प्लेट में इसको निकाल लेंगे। इस तरीके से हम सारी Baingan fry कर लेंगे। और ये हमारा मसालेदार Baingan fry बन के तैयार है। ये Baingan fry अब चावल रोटी के साथ भी इस्तेमाल कर सकती हो। खाने में बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट होती है। अगर ये मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कमेंट के साथ दोस्तों में भी शेयर कीजिए और मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलिए।